दोस्तो आज की समय में मोवाईल हमारी जिन्दिगी का एक एहमिस्था बन चुके हैं उटते बैठते, सोते जाकते, चलते फिरते मोवाईल हर दम हमारे साथ रहता है और ऐसे में जब हमारे पास मोवाईल ना हो या फिर मोवाईल की बैटरी खत्म हो जाए तो हमारा सारा काम रुक्सा जाता है और आज कल हम खुद से जाता अपने मोवाईल और अपने मोवाईल की बैटरी का ध्यान रखने लगे हैं मोवाईल के जरी हम अपने दोस्तों से बात करते हैं और लाइन पेमेंट करते हैं, शौपिंग करते हैं साथ ही और भी कई दूसरे ज़रूरी काम कर पाते हैं और ऐसे हम अगर हमारे मॉबाइल के बैटरी खत्म हो जाए तो हमें काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है तो इसलिए कई जगाहों पर जैसे कि एरपूर्ट, होटल, सौपिंग सेंटर मॉबाइल चार्जिंग की सुभिधा के लिए USB पोर्ट लगे होते हैं हम इनसे अपने मॉबाइल को कनेक्ट करते हैं और मॉबाइल चार्ज करने लगते हैं लेकिन आपको बता दू कि इन USB पोर्ट से अपने मॉबाइल को चार्ज करना बिल्कुल वी सेफ नहीं होता है भी कॉंडम की तरह नहीं होते हैं, लेकिन ये आपकी डेटा को प्रोटेक्ट करते हैं, और ये आपको जूस जैकिंग से बचाते हैं, दोस्तों जूस जैकिंग एक तरह का साइबर अटेक होता है, और इसमें पब्लिक USB पोर्ट के जरिए आपकी मॉबाइल में मालवेर इंस् अप्लाई तो करता है, लेकिन डेटा ट्रांसफर या डेटा एक्सचेंज को पूरी तरह से रोक देता है, और ये इतना छोट होता है कि आप इसे कहीं भी ले जा सकते हैं, और अगर बात करें इनकी कीमत की, तो ये बहरत में ओर्लाइन 500 से 1000 रपे की बीच मिल जाते हैं, द दोस्तों, IBM की साइबर सिक्योर्टी रिपोर्ट के रिउसार, मालवेर कंप्यूटिंग पावर को हाईचेक कर सकती है, जिससे आपका मोबाईल स्लो हो जाएगा, और आपका डेटा भी इन हैकर्स के पास चला जाएगा, दोस्तों, अगर आप पबलिक USB पोर्ट से अपना मो पिस्क्राइब करने आपके सावाल ने सुचा है तो कॉमेंट बॉक्स को कॉमेंट करके बठाएगे